स्वर के प्रकार से बीघर सवर है सवर, रिसर सवर और अम नसिक और योग बाह Just तो अभी हम सिकhएंगे वेंजन वेंजन में कितने प्रकार या और और आवर्पिया वेंजन में कौन से आते हैं मैं अभी आपको दिखाऊंगी या लिखकर यहां पर इह हो गए वेंजन अभी कैसे लगाएं वेंजन में कितने हैं मैं अब लिखते जाते हैं कर दो जर चब च, ज, च, ज, य, ज, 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 च कम दें, चाइएट अबी त, ओ, ज, ज, chief तर, तर, दर, धर के का जिते है का ह 레ов दंग म, य, य, र, ल, ब, व, श, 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 स, अ, अ, ख, hen, द, फाड़ा, ख, श, कर, ग, य, हों किया, य, होगा, य, हों किया, य, हो गया, कारसे लेकर नियाता, अभी य, य, यह कासे लेकर मौतब वर्दिया वर्दिया मेंजन ठीक है और यह जो है यह पूरे अक्षर जो है अबर्दिया मेंजन ठीक है यह जो है वर्दिया मेंजन है और यह अबर्दिया मेंजन है तो अभी यह दो हो गए तो अभी हम यहां पर कर जैसे कि हमने इस वर्द में लिखा था रिस्तस्वर और दिर्वस्वर अभी यहां पर भी यह दोनों विबजुत होते हैं जैसे कि यहाई है अवरदिय यह जो है आवरदिय यह समांतर नहीं है इसको से आपे लिक्र प्रहना को तो doctor में कनों बयादंगा है इसी तत्षी में डम्य आसी तुन 115 mm अधिर पीकम्राकर नस सब्सक्राइए अर महा प्रहना कुं सबस्क्राइख है महा प्राण खो महा के लिए ज्यादा समय लगता है तो यहां पर महाप्राण होता है अभी हो गया गष गष के लिए अधिक समय नहीं लगता तो यह भी आलपप्राण समय में ये इसका यह यह जो है यह अनुनासिक है अनुनासिक है इसको हम पंचाक्षार भी होलते हैं अनुनासिक है यह हो गया अभी यह हो गए एक लाइंट खतम हो गई अभी तो दूसरी आती है च च के लिए भी ज्यादा समय नहीं रखता तो च भी है अल्पो प्राणा अल्पो प्राणा भी यह च है अभी च च के लिए ज्यादा समय लगता है निहां और वी हो ज्यादा समय र लगता है और अल्पो प्राणा कुन सा है ज्यादा कौनसा अल्पो प्राणा एनुनासी है चीखें अभी तो उसके लिए बिल्डा समय नहीं लगता तो असके बाद ठो तो केsource लिए आपता लगता है तो यह अधिक समय के Microsoft सेपार्ण है उसके बाद क्या द जो है यह भी अनुमासिक होता है और पंचमाक्षन होता है ठीक है यहां होगा है हम तक अभी जो है हम फटाफट लिगें तो जो है अल्पप्राण है और जो है यह पाप्राण है ठीक है इसके बाद थर हो गया अभी दर जो है यह अल्पप्राण है और जो है यह महाप्राण है ठीक है इसके बाद आता है नो नो भी है अनुमासिक पंचमाक्षन में आता है यह ठीक है अब है पढ़ी है अल्पाव फ्राण और यह महाप्राण है ठीक है अब हो गया बाद करता है यह यह विह अल्पप्राण ही आता है और यह भूम यह महाप्राण है टीए अभी म रहे गया म रहे गया तो ये भी क्या है अने कहा जैसे कि हदुनासिख पंचमाक्षर तो म पंचमाक्षर कहाला था है ठीक है यह हो गया Vargya Vengeance और अवर्गिय वेंजन और इसको अवर्गिय वेंजन कहते है ते लेकर तिल धन्याद अभी इसके आगे जो यहां पर भी हम कहते हैं अभी यहां लवा जो है यहां लवा जो है यह है अन्त मतलब क्या है यहां पर जीव तालू और ओट से उच्छारण होता है और परस पर सठाने से यहां यह वेंजन बनता है तो यहां पर हम क्या कहते हैं इसे अन्तस्तन का वेंजन कहते हैं ठीक है उसके बाद क्या है श स ह यह जो है उश्म उश्म वेंजन यह लिए कि क्या है श श बोलने पर मूँ से हवा निकलती है उसी तरह नहीं श स ह बाहर अच्छा रहा होता है उश्म और उसके बाद जो है इसलिए हम क्या कहते हैं इसको उश्म वेंजन कहते हैं ठीक है अब जो है यह तीन अक्षर उसे हम कहते हैं सयुक्त अक्षर सयुक्त अक्षर ठीक है सयुक्त अक्षर भी कह सकते हैं किश्म बेंजन यहाँ पर श त्र द्या यह तीन अक्षर यह तीन अक्षरों को यानिकि यहां पर हर एक आ एक अक्षर दो अक्षरों को संस्तमार करके एक खुड बना है जैसे कि आफ़ संगे कि त्र को र का सब्सक्राण दिल बना त्सक्या है थे तो उसे में 2 औकशर बनाते ही उसको से但 भी क्या करना है कि अपने कलास्वार्णा करें ने तक स्वर और गदेंग को किसे लिखना है करके उसी तरहांस आपको क्या करना है आभी यह कर से लेकर तिर ज्ञाद तब आपको इसी तरीके से वर्गिये वेंजन और अवर्गिये वेंजन और वेंजन में अलपप्रांड कौनसे और महाप्रांड कौनसे है और यह अवर्गिये वेंजन में अंसस्त वेंजन और उस्तन वेंजन और सयुक तक्षर कौन से कौन से करके आपको लिखना है चीक है यही आपका होमोर करेगा धन्यवाद